अब जरा देखो, आज हम लोग पहली क्लास है हम लोग की, टेंथ क्लास का हम लोग पहला चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आज ये इंट्रोडक्टरी क्लास है उस चैप्टर के लिए, ठीक है, जिसमें हम लोग आउटलाइन देखेंगे। हम लोग कैसे पढ़ाई किया करेंगे। पहले कोई भी चैप्टर जो हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं उसमें ये देख लिया करेंगे कि क्या-क्या चीजें आएँगी, उसके बाद फिर उसको एक-एक करके हमें पढ़ना है, ठीक है। तो आज हमारे पास जो चैप्टर है इसका नाम है chemical reaction, chemical equation and reaction, chemical equation and reaction. बहुत अच्छे बेटा, शाबाश। ठीक है, तो हेडिंग डाल लीजिए सब लोग जरा जल्दी से, chemical equation and reaction. चलो अब जरा समझो जल्दी से कि हम लोग को इस चैप्टर से क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या चीजें इंट्रेंस में आती हैं और क्या-क्या चीजें ऐसी हैं जो कि आगे भी इस्तेमाल होंगी। तो ये चैप्टर सबसे इंपॉर्टेंट है। दो चैप्टर टेंथ क्लास के बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें से एक पहला है और एक आखिरी है। आखिरी का मतलब carbon and इस कंपाउंड। पीरियोडिक क्लासिफिकेशन अब कट गया है, हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन अगर हम एनसीईआरटी देखेंगे नई तो उसमें पीरियोडिक क्लासिफिकेशन नहीं गिवन है, ठीक है। तो कार्बन कंपाउंड्स और ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका इलेवेंथ में यूज है, ट्वेल्थ में यूज है, एंट्रेंस में यूज है, उसके बाद के बीएससी अगर कोई करेगा तो उसमें भी यूज है, बीटेक कोई करेगा तो फर्स्ट ईयर में भी chemistry यही वाली आती है, ठीक है। तो इसका मतलब ये chemistry काफी इंपॉर्टेंट है। अब जरा समझते हैं कि हमारे पास क्या होता है। तो सबसे पहली चीज समझते हैं कि हमारे पास जो रिएक्शन होता है, रिएक्शन, रिएक्शन कहते हैं process in which new substance is formed. जी Process in which new substance is formed. अगर किसी ने भी इस चैप्टर को पढ़ा हुआ है, पांच बार पढ़ा हुआ है, दस बार पढ़ा हुआ है, सौ बार पढ़ा हुआ है, तब भी नई चीज उसको मिलेगी। इसलिए अगर किसी को ये लगता है कि ये चैप्टर पढ़ लिया उसने तब भी नया कुछ ना कुछ मिलेगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना। तो हो सकता है आज ना मिले नया कुछ, क्योंकि आज हम लोग इंट्रोडक्टरी क्लास ले रहे हैं, पूरे चैप्टर में हमें क्या-क्या चीजें पढ़नी है, क्या-क्या इंटरेस्ट में आता है वो। और ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि इसमें हमें ये पता चलेगा कि क्या-क्या हमें पढ़ना है इस चैप्टर से, ठीक है। तो सबसे पहली चीज आती है process in which new substance is form, ठीक। अच्छा, अब जरा समझो, अब हमारे पास जो रिएक्शन होता है वो दो तरीके का रहता है। एक को हम बोलते हैं केमिकल और दूसरे को हम बोलते हैं physical.
Spontaneous.
New substance is form, जिसमें कोई नई चीज निकल के आ जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, हम एग्जाम्पल इसका लिख सकते हैं burning of, burning of coal, burning of coal.
Sir किसी का माइक ऑन है।
बेटा माइक अपना सब लोग ऑफ कर लीजिए जिसका भी ऑन है। बेटा मुस्तकबिल बहुत ज्यादा आगे है उससे, ठीक है। जो लोग बेदार में और मुस्तकबिल में क्लास कर चुके तो उनको मैं बता देता हूं कि बेदार उनसे बहुत ऊपर है, ठीक है, एंट्रेंस के लिए अगर कोई तैयारी कर रहा है, ठीक है। तो अगर कोई बच्चा ऐसा है जो कि एंट्रेंस की तैयारी कर रहा है तो मुस्तकबिल में बहुत सारी चीजें एक्स्ट्रा पढ़ा दी जाएंगी अभी, जो कि बेदार वालों को जनवरी में पढ़ाई जाएंगी या फरवरी में पढ़ाई जाएंगी, ठीक है। तो इसलिए सब लोग याद रखो ये बात कि मुस्तकबिल में अगर है कोई और बेदार में भी है तो मुस्तकबिल एंट्रेंस के लिए ज्यादा बेहतर है उसके, ठीक है। लेकिन अगर कोई बोर्ड की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए बेदार ही ज्यादा बेस्ट है, ठीक है। चलो, अगर कोई दोनों तैयारी कर रहा है, ये फिर अब उसकी मर्जी है कि वो किस पे ज्यादा फोकस करना चाहता है, फिर दोनों ही उसके लिए बेहतर है। वो कहाँ उसको ज्यादा समझ में आ रहा है, कहाँ आसानी हो रही है, कौन सा टाइम मैच हो रहा है, उससे कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, in which no new substance is form, जिसमें कोई नई चीज नहीं बनती उसको क्या बोल दिया जाता है? मेल्टिंग ऑफ आइस। ऐसे रिएक्शन जिनको वापस उसी स्टेट में लाया जा सकता है। मान लो पानी पिघल गया, ठीक है, बर्फ पिघल गया, पानी बन गया, पानी से फिर से बर्फ बनाया जा सकता है, लेकिन अगर कोयला जल गया तो कोयले को हम वापस नहीं ला सकते, ठीक, तो वो केमिकल चेंज हो गया। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, इंटरेस्ट में आई हुई चीज है पिछले से पिछले साल। क्या था? Burning of candle, both chemical and physical change. ठीक है, याद रखना रिएक्शन को हम चेंज भी बोल सकते हैं। <clears throat> समझ में आती है बात अच्छी तरह? अच्छा, अब जरा समझो कि हमारे पास जो केमिकल चेंज होते हैं, केमिकल चेंज समझना जरा बड़ी आसानी से, हम लोग दो या तीन स्लाइड में पूरे चैप्टर का इंट्रोडक्टरी चीज देख लेंगे कि क्या-क्या हमें इंट्रोडक्टरी में पढ़ना है, पूरे चैप्टर में क्या-क्या चीज आएंगी। फिर हमारे माइंड में एक मैप होता है, मैं हमेशा ऐसे ही करूंगा कि पहले चैप्टर में बता दूंगा क्या-क्या पढ़ना है, उसके बाद फिर एक एक करके करेंगे। अब जैसे कि मैंने यहाँ रिएक्शन लिखा यहां से यहां तक, अब जब हम लोग पढ़ेंगे तो सिर्फ रिएक्शन के बारे में तीन स्लाइड्स में आएगा, अभी तीन लाइन में आया है, समझ में आई बात? तो उसमें हम एडिशनल पढ़ेंगे, हम ये पढ़ेंगे कि एक्सोथर्मिक एंडोथर्मिक रिएक्शन कौन सा होता है, हम ये देखेंगे कि अगर, अ, बादलों में पानी बन रहा है तो उस रिएक्शन को हम एक्सोथर्मिक बोलेंगे, एंडोथर्मिक बोलेंगे, ठीक है। अगर मेल्टिंग ऑफ आइस हो रही है तो एक्सोथर्मिक है, एंडोथर्मिक है, कैसे कोई भी छू के बता सकता है कि वो रिएक्शन एक्सोथर्मिक है, एंडोथर्मिक, ये सारी चीजें हम लोग देखेंगे। अब जरा समझते हैं केमिकल चेंज। तो केमिकल चेंज में हमारे पास सबसे पहला आता है कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। सबसे पहला क्या आ जाता है? कॉम्बिनेशन रिएक्शन। दूसरा आ जाता है हमारे पास
डिकम्पोजिशन।
डिकम्पोजिशन। बेटा सब लोग माइक अपना ऑफ कर लो, जब बताना हो तो तभी ऑन रखा करो। कंपोजिशन, डिकम्पोजिशन। तीसरा होता है हमारे पास डिस्प्लेसमेंट, रेडॉक्स रिएक्शन। ये क्वेश्चन हमारे पास AMU में आ चुका है, याद रखना, AMU के एंट्रेंस में आ चुका है ये सवाल। अब जरा समझो, अभी पेन मत उठाओ कोई भी, पहले समझ लो उसके बाद लिखना। कौन कौन ऐसा है जो आज पहली बार क्लास कर रहा है? कोई ऐसा तो नहीं है अभी तक? ठीक है, जब भी कोई ऐसा बच्चा आए कि जो पहली बार क्लास करे तो तुम लोग मुझे बता देना, उसको मैं फिर अलग से थोड़ा सा बता दूंगा। एक आ, अभी इत्तेफाक से आज ही इलेवेंथ क्लास के जो रेगुलर जिनका बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, ठीक है, उनका टेस्ट हुआ। तुम लोगों को मैं बोलता हूं कि chemistry में जो मैं पढ़ा रहा हूं इंशाल्लाह उतना ही आ जाएगा, उतना कर लो, ठीक है। देखो ये पढ़ो, अभी आज टेस्ट हुआ है, ठीक है, मैं इसको इसलिए पढ़वा रहा हूं ताकि इसको गवाह बना रहा हूं, बोल मैं दे रहा हूं। उसका मैसेज आया बच्चे का, इलेवेंथ में उसका नाम आया है, मैं बता रहा हूँ बेटा सुन मेरी बात, बेटा सुन, हल्के बैठा कर, ठीक है, कौन खड़ा है देख लिया कर, ठीक है, दूसरा टीचर नहीं है, मैं ज्यादा मोहलत नहीं देता हूँ, ठीक है, याद रख। तो उसका मैसेज आया कि सर जो पढ़ाया था वो ही आया है, जबकि अभी क्लासेस उनकी कम हुई थी, ठीक है, थोड़ा तेज पढ़ना पड़ा, लेकिन पूरा पेपर वही आया है जो पढ़ाया गया था। तो इसलिए तुम लोगों को भी मैं बोल रहा हूं, क्योंकि अभी स्टार्ट हुआ है आज से बैच, तो जो पढ़ाया जाए रोजाना उतना पढ़ते रहना, आराम से नाम आ जाएगा। chemistry के अगर पंद्रह क्वेश्चन कोई कर लेता है तो उसके लिए दूसरी चीज कम भी अगर वो करता है तो कोई बात नहीं है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो फिजिक्स चाहते हुए भी नहीं कर पाते उतनी, ठीक है, ये प्रैक्टिकल चीज है, इसमें जज्बात नहीं है, ठीक है। जज्बात ये कहेंगे कि नहीं सर फिजिक्स भी करेंगे हम, जज्बात तो ये हैं, लेकिन प्रैक्टिकल चीज ये है कि बहुत सारे बच्चे फिजिक्स उतनी अच्छी नहीं कर सकते जितना दूसरा बच्चा कर सकता है, ठीक है। अभी मेहनत कर रहे हैं वो, हो सकता है कि कर भी दें, लेकिन अगर जज्बातों से अलग करके समझें तो मेन चीज हमें नाम लेकर आना है। तो उसके लिए अगर बायो किसी की स्ट्रांग है तो वो उस पर ज्यादा फोकस करके ज्यादा मार्क्स ले आए। उसको लग रहा है कि मैं मैथ्स नहीं कर पाऊंगा, मैं इंडो इस्लामिक का इतना याद नहीं कर पाऊंगा, तो वो दूसरी चीजों में याद करके, पहले तुम लोगों को मैंने बोला था कि अपनी सीट कंफर्म करनी है, उसके बाद फिर रैंक बनाने के लिए तैयारी करनी है, ठीक है। चलो, बहुत रेयरली ऐसा हुआ है कि जो यहाँ रैंक लेकर आ रहा है उसकी AMU या जामिया में रैंक नहीं आई, ठीक है। जो यहाँ रैंक लेकर आ रहा है वो वहां भी फर्स्ट और सेकंड ही आ रहा है, क्योंकि यहाँ इतना कंपटीशन हो जाएगा लास्ट तक कि तुम लोग का खुद ही मतलब एक डेढ़ हजार बच्चों में तुम लोग की रैंक आएगी, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि तुम लोग काफी यहीं से सीख सकते हो चीजें। चलो अब जरा आगे बढ़ते हैं, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। कॉम्बिनेशन रिएक्शन, देखो एक चीज सब लोग याद रखना, क्लास में डिसिप्लिन मेंटेन करना तुम लोगों का काम है, करवाना मेरा काम है, ठीक है। इतना मुझे एक्सपीरियंस है और इतना मैं खतरनाक हूं कि मैं जबरदस्ती भी करवा दूं, ठीक है। तो ये बात सब लोग याद रखना, खासतौर पर लड़के, पढ़ाई करो अच्छी तरह, मजाक वजाक सब होगा, ठीक है। मैं तो खुद मजाक करता हूँ।
तो कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन क्लास में डिस्टर्बेंस, अब जैसे वो बैठा, ओ क्या बताया क्या बताया, ये ये सब चीजें यहाँ छोड़नी पड़ेंगी क्योंकि क्लास है, कोई मतलब मछली बाजार नहीं है, ठीक है ना। चलो अब जरा देखो कॉम्बिनेशन रिएक्शन किसे कहते हैं। देखो खुद सारे रिएक्शन खुद ही बताएंगे कि मैं क्या हूं। ये क्या कह रहा है, मैं कंबाइन हो रहा हूं। अब जरा समझो इसमें क्या होता है। A plus B gives A B. अगर हमें कभी भी कोई ऐसा रिएक्शन दिखे जिसमें दो चीजें क्या हो रही हैं, जुड़ जा रही हैं, जुड़ जा रही हैं, तो फौरन हम बता देंगे कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। अब जरा समझो, कुछ भी नहीं देखना, एक बहुत सिंपल सी चीज देखनी होती है कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन में हमेशा एक प्रोडक्ट मिलता है, एक प्रोडक्ट मिलकर एक हो जाता है। समझ में आई बात अच्छी तरह? एक और एग्जांपल देखते हैं जरा। इंशाल्लाह बेटा बहुत अच्छे, बेदार में मेरी सेकंड रैंक आई थी। हाँ बेटा अब कोशिश करिए, अब फर्स्ट आए इंशाल्लाह। अब जरा समझो, हमारे पास मान लो सी ए ओ है और ये सी ओ टू से रिएक्ट हुआ सी ए सी ओ थ्री, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम होती है कि ये रिएक्शन कैसे हो रहे हैं। इस चैप्टर में हमें ये भी समझ में आएगा। अभी क्योंकि आउटलाइन है, हम लोग ये देख रहे हैं कि क्या-क्या पढ़ना है चैप्टर से, इस वजह से मैं अभी ये नहीं बता रहा कि कैसे हो रहा है। बस ये याद रखो कि एक प्रोडक्ट अगर मिलता है तो वो रिएक्शंस को हम क्या बोल देते हैं। बहुत अच्छे, चलो आगे बढ़ते हैं जरा। दूसरा आता है डिकम्पोजिशन, होता है बिल्कुल इसका अपोजिट। इसमें क्या होता है कि ए बी अगर हमारे पास आया तो ये ए प्लस बी दे देता है, कॉम्बिनेशन का उल्टा होता है। समझ में आई बात? एग्जाम्पल देखते हैं जरा। मान लो हमारे पास है M G C L two, इसको हमने तोड़ा तो ये हो गया एम जी और सी एल टू। हमेशा डिकम्पोजिशन में दो या दो से ज्यादा होते हैं, लेकिन इधर की तरफ हमेशा एक रहता है। इधर एक रहेगा, इधर टूट के दो होंगे, इधर एक रहेगा, इधर टूट के दो होंगे। समझ में आई बात? तीसरा आता है हमारे पास डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट बड़ी अच्छी चीज होती है। डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है कि एक आदमी होता है जो कि बड़ा खुश था बेचारा, और इसके पास यहां सेब था। एक आदमी है जिसके पास क्या है, सेब है। यहां आता है दूसरा आदमी जो कि बड़ा आदमी है, इसके पास सेब था, ये बड़ा आदमी आया, बड़े आदमी ने इससे सेब छीन लिया।
और ये बेचारा ऐसा ही रह गया जो छोटा वाला आदमी था। एग्जाम्पल देखते हैं जरा इसका। यहाँ एच सी एल है, दूसरा आदमी आया एन ए, एन ए ने इससे सी एल ले लिया, तो ये हो गया हमारे पास एन ए सी एल और एच टू बाहर निकल गया। अब ये एच नहीं निकला, एच टू निकला, क्यों निकला ये हमें पता चलेगा जब हम लोग चैप्टर पे आएंगे। पहले इसको लिख लो जरा जल्दी से, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखो इसमें क्या हुआ है, ये एच, ये कमजोर आदमी था, इसके पास सेब था, बड़ा आदमी आया उसने सेब को छीन लिया। यहाँ बड़ा आदमी कौन है, Na है, ज्यादा रिएक्टिव है, इसने छीन लिया, H2 हमारे पास बाहर निकला। समझ में आई बात, कोई दिक्कत किसी को? चलो आगे बढ़ते हैं जरा जल्दी से। डबल डिस्प्लेसमेंट देखते हैं क्या होता है। डबल डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट में ये आदमी जो बेचारा पिछली बार जिसके पास सेब था उसके पास फिर से एक सेब दे देते हैं उसके, उसके पापा, ठीक। दूसरा आदमी है जिसके ऐसे हुआ हुआ है और इसके पास है यहां आम। अब ये बहुत दिन से सेब खा रहा था, ये बहुत दिन से आम खा रहा था, तो ये दोनों एक दूसरे के बीच में एक्सचेंज कर लेते हैं और ये कहता है कि भैया मैं आम खा लूंगा आज और तुम क्या खा लो, सेब। अब जरा समझो, ऐसा सवाल जब भी आएगा इसका क्वेश्चन काफी बार आता है, ठीक है। अभी लास्ट में मैं तुम लोगों को ये भी बता दूंगा कि क्या-क्या टॉपिक से क्वेश्चन आता है इस चैप्टर से। तो यहां हमारे पास मान लो ये है HCl और ये है हमारे पास MgSO4। अब क्या है, ये है इसका सेब, ये Mg, ये पूरा इसका आम है। याद रखना MSO4 पूरी एक चीज होती है, ठीक। अब क्या होगा, एक्सचेंज ऑफ आयंस हो जाएगा, ये इसके साथ जाएगा तो क्या दे देगा, H2SO4 plus MgCl2। बहुत अच्छे, समझ में आ गया सबको। अच्छा एक क्वेश्चन है अब तुम लोगों के पास, identify the following बेटा कोशिश करना, फिर से मैं बता रहा हूं, कम से कम पंद्रह क्वेश्चन करने हैं chemistry में। अगर ये कर दोगे तुम लोग, ज्यादातर बच्चे जिनका नाम आया है वो वही हैं जिन्होंने chemistry सब में कॉमन है, chemistry ज्यादातर बच्चों ने अच्छी करी है, ठीक है। जो पिछले साल भी जिन्होंने पेपर दिया है वो भी chemistry ज्यादा करके आए होंगे, चेक कर लेना अभी भी, ठीक है। तो कोशिश करना कि chemistry को ज्यादा अच्छी तरह कर सको, ठीक है। हर टीचर वैसे तो अपना बताएगा, वो कहेगा फिजिक्स कर सको, दूसरा बताएगा मैथ करो, लेकिन chemistry में जो आस अच्छी चीज है वो मैं तुम लोगों को बता चुका, वो दूसरे में नहीं है। कम पढ़कर ज्यादा क्वेश्चन कर सकते हैं, ये दूसरा सब्जेक्ट कुछ नहीं कह सकता, ठीक है। जब मैं फिजिक्स पढ़ाऊंगा अगर कभी तो मैं फिर ये फिजिक्स की बताऊंगा अच्छी चीज, ठीक है, कि फिजिक्स में क्या चीज अच्छी होती है जिसकी वजह से ज्यादा क्वेश्चन कर देंगे, ठीक है। तो हर आदमी अपनी दुकान को ज्यादा चलाना चाहता है, तो मैं भी अपनी दुकान को ज्यादा चलाना चाहूंगा, ठीक है ना। आइडेंटिफाई द फॉलोइंग इनटू, अब हमें ये बताना है कि ये जो क्वेश्चन है इसके अंदर कौन है सबसे बड़ा क्रांतिकारी। जल्दी से देखते हैं, सारे एक साथ करना बेटा, पहले से करके मत बैठ जाना, जल्दी से करो बहुत तेजी से। तुम लोगों को बताना है कि ये कॉम्बिनेशन है या डिकम्पोजिशन है या डबल डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट, जल्दी से बताने की कोशिश करना सब लोग। हो गया, समझ में आ गया सबको? कोई दिक्कत किसी को? अच्छा अब जरा समझो, लिखते हैं जरा, देखते हैं किस किस के कितने सही हैं। सबसे पहला ये रिएक्शन है, दोनों चीजें क्या हो रही हैं, टूट रही हैं, डिकम्पोज हो रही हैं, डिकम्पोज है ये, डिकम्पोजिशन। यहां क्या हो रहा है, डबल डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, डबल डिस्प्लेसमेंट। क्या हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। बहुत अच्छे, कॉम्बिनेशन, प्रिसिपिटेशन reaction, सेकंड वाला नहीं हो पाया। अच्छा, precipitation reaction is an example of double displacement reaction. लिखो बेटा बहुत तेजी से, जल्दी से। Balanced chemical equation based on law of conservation of mass. Law of conservation of mass के ऊपर डिपेंड करती है कौन? Balanced equation. Carbonic acid, carbonic acid. Law of conservation of mass के ऊपर डिपेंड करती है कौन? बैलेंस्ड इक्वेशन। हो गया। Law of conservation of mass. Law of conservation of mass हमसे कहता है कि जो मास होगा वो कभी भी बर्बाद नहीं हो सकता। अब जब मैंने ये लॉ सुनी तो एक सवाल मेरे दिमाग में आया। Law of conservation of mass कहती है कि हम अगर, आ, एक लकड़ी को जला रहे हैं, ठीक है, उस लकड़ी को जलाने के बाद लकड़ी मान लो पांच किलो की थी, अब जब उसका राख निकली तो उसको जब हम वजन करेंगे तो वो पांच किलो की नहीं होगी, वो दो किलो की, एक किलो की ऐसी रहेगी। ऐसा क्यों हो गया? Law of conservation of mass तो ये कहता है कि mass can neither be created nor be destroyed, मतलब जितना मास है उतना ही रहेगा। तो ऐसा क्यों हुआ, कौन बताएगा? याद रखना उसकी एनर्जी निकल चुकी है क्योंकि उसने हीट एनर्जी में अपना कन्वर्जन दे दिया, इसकी वजह से लॉस हुआ है। जिस तरह से हम ये भी पढ़ते हैं कि energy can neither be created nor be destroyed, इसका मतलब ये हुआ कि अगर इस पेन को मैं उस दीवार पे फेंकूं तो ये पेन मेरे पास आ जाना चाहिए वापस, या किसी बॉल को भी फेंकूंगा तो हमेशा ऐसा नहीं होगा कि मेरे पास आ रही है। समझ में आ रही बात? तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि इसकी सरफेस राउंड नहीं है, पहली चीज। दूसरी चीज, ग्रेविटी इसको खींच रही है। तीसरी चीज, जब ये उस दीवार से स्ट्राइक हुआ तो आवाज आती है, एक पट से आवाज आएगी टट, ठीक। वो एनर्जी, साउंड एनर्जी में इसने लॉस किया है कुछ एनर्जी को, ठीक है, तो इस वजह से ही वापस नहीं आ पाएगी। तो इसी वजह से law of conservation of mass में एनर्जी अगर हम निकाल देंगे तब law of conservation of mass नहीं होता है। एक और चीज है जहां law of conservation of mass applicable नहीं है, कौन बताएगा वो?
Radioactive.
बहुत अच्छे, रेडियो एक्टिव रिएक्शंस के लिए law of conservation of mass applicable नहीं होता, याद रखना, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं जरा। हाँ बेटा, संडे टेस्ट में ये वाला चैप्टर आएगा, पिछला कुछ नहीं आएगा। संडे टेस्ट में पिछला कुछ नहीं आएगा। यहां से है एक चीज सब लोग याद रखो, जो लोग अभी तक पढ़ाई अच्छी तरह नहीं कर रहे थे, उठ जाओ और अब से करना शुरू कर दो। तुम लोगों का इंटरेस्ट ये समझा करो कि वो अप्रैल या मई में नहीं है, वो दिसंबर में है। समझ में आ रही बात? और ऐसे तैयारी किया करो, सिर्फ दो महीने बचे हैं, अब कोशिश करो कि हम लोग उससे पहले कर लें, सबसे आगे निकलने की सोचा करो। मार्क्स ऐसे आए करें कि जब टोटल हो ना तो एक के 419 आ रहे हैं, एक कुछ 418, 417, ऐसे होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक के ये हैं दूसरे के ये, तो फर्स्ट और सेकंड में हम लोग चॉइस ही ना कर सकें। समझ में आ रही बात? ऐसा मतलब फर्स्ट रैंक करके नहीं है, जद्दोजहद होनी चाहिए, लड़ाई होनी चाहिए। नाम आएगा नहीं, ये बात याद रखना, नाम नहीं आता AMU में, खींच कर लाना पड़ेगा हमें, घसीट। जो ऐसा नहीं कर पाएगा उसका नाम नहीं आएगा। सोते रहना, रोते रहना। उसके बाद जिसको नाम चाहिए वहां जाना पड़ेगा, लड़ाई लड़नी पड़ेगी, घसीट कर बाहर लेकर आना पड़ेगा नाम। जो ऐसा कर सकता है नाम उसी का आएगा, नहीं आ सकता वरना किसी का। बहुत बच्चा है, पिछली बार बारह हजार एक्सटर्नल बच्चा था, हो सकता है इस बार पंद्रह हजार हो, सीट्स नहीं बढ़ेगी एक भी। अब तुम लोगों को करना है, अपने माइंड में सोच लो वहां कितने लोग होंगे, सिर्फ तुम्हारे सेंटर पे उतने लोग होंगे जितनी सीट से पांच गुने, जो भी सीट्स होंगी टोटल उससे पांच गुने तुम्हारे सिर्फ एक सेंटर पे ही होंगे बच्चे। तो अब तुम लोगों का ये काम है कि रोजाना इतनी मेहनत करनी है कि कम से कम 200-300 बच्चों को पीछे करना है, तब जाकर हम लोग वहां जब जाएंगे तो 15,000 बच्चों को पीछे कर पाएंगे। ठीक है, जज्बातों से कुछ नहीं होगा, बहुत आसान है, ये है वो है, उससे कुछ नहीं होगा। मेहनत जो नहीं करेगा उसके लिए कुछ आसान नहीं है। ठीक है, तो जो लोग अभी तक सो रहे थे जाग जाओ ताकि एंट्रेंस निकाल सको। आगे बढ़ते हैं जरा जल्दी से। ये ऑन नहीं हुआ हुआ अभी तक क्या?
नहीं नहीं चल रहा है यार, तो आ रही है कि नहीं हवा एसी की? नहीं आ रही? अच्छा ये पता नहीं क्या हो रहा है यार इसको। चलो कोई बात नहीं, चलो आगे बढ़ते हैं जरा जल्दी से, समझ में आ गई बात। In precipitation reaction, in precipitation reaction precipitate of different colors is obtained. अलग-अलग कलर्स के प्रेसिपिटेट हमें मिल जाते हैं। प्रेसिपिटेट किसे कहते हैं? प्रेसिपिटेट कहते हैं insoluble solid substance. Insoluble solid substance को बोलते हैं। हो गया?
क्या हो गया? अबे बेवकूफ, गर्मी से मर रहे हैं यहाँ लोग। आपको अरे कोई बात नहीं यार, गर्मी ज्यादा आराम से देखो। एक चीज याद रखना कि कंफर्ट पढ़ाई के लिए नेसेसरी होता है आजकल, ठीक है, क्योंकि हम लोग को जैसी आदत हो गई ना, अब उसके अकॉर्डिंग हमारी बॉडी करती है। जिसको आदत नहीं होती आठ बजे उठने की सुबह, उस वो अगर सात बजे उठ जाएगा, ठीक है, उसकी बॉडी ऐसा लगेगा, बॉडी कहेगी कि तूने क्या जुल्म कर दिया मेरे ऊपर, ठीक है। अब गर्मी में किसी नहीं, ये फैक्ट होता है, ह्यूमन बिहेवियर जो चीज है उससे हम अगेंस्ट नहीं जा सकते, ठीक है। तुम लोग को उड़ना नहीं आता, आता किसी को तो नहीं उड़ सकते, ठीक है। अब मान लो कोई आदमी पंख लगा ले और उड़ना शुरू कर दे, वो सीख जाएगा तो कर भी लेगा, ठीक है। तो जो चीज हमें नहीं आती, जब हमसे नहीं होती तो उसमें हमें प्रॉब्लम होती है। तो अगर किसी को मतलब नहीं आदत है, गर्मी लग रही है बहुत ज्यादा, तो उसको दिक्कत रहती है, तो कोई परेशानी की बात नहीं है इसमें। मतलब बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि गर्मी में पढ़ लो बिना लाइट के, ऐसा नहीं हो पाता आजकल। अब जब फैसिलिटीज हैं तो उसमें पढ़ना ही इंसान को मजा आएगा। बहुत सारे लोगों को नहीं आ पाती बिना एसी के नींद, ठीक है। अब क्योंकि उनकी बॉडी को उन्होंने कर लिया, ऐसा नहीं है कि नहीं आ सकती। मैं तो गर्मी में ही पढ़ा लेता हूँ, सो भी जाता हूँ, कोई मैं तो गरीब आदमी हूँ क्योंकि, लेकिन मैं ज्यादातर लोगों के लिए बोल रहा हूँ ये बात, ठीक है। अब जरा समझो फॉर्मूला ऑफ लाफिंग गैस, जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा।
N two.
नाइट्रस ऑक्साइड, याद रखना बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। N2O होता है नाइट्रस ऑक्साइड, मतलब लाफिंग गैस का फॉर्मूला, ठीक है। कुछ बच्चे ये सूंघ कर आते हैं, इसी वजह से उनको हँसी आती रहती है, एक दूसरे की शक्लें देखकर हँसते रहते हैं। तू है उसमें से एक तो। राइट द इक्वेशन, ये क्वेश्चन सबको करने की कोशिश करनी है, जल्दी से करो। Write the equation when copper sulphate reacts with hydrogen sulphide. हाँ बेटा मिलेगी डीपीटी।
कॉपर सल्फाइड हमें मिलेगा जो कि ब्लैक कलर की पीपीटी होती है। पीपीटी का मतलब प्रेसिपिटेट होता है, याद रखना। बेटा लेड नाइट्रेट, नाइट्रेट है बेटा इसमें, सलोनी। प्रेसिपिटेट, मान लो कि कोई भी इंसान चौक को पानी में डाल रहा है, ठीक है, अब चौक, चौक जो होगी वो डिसॉल्व हो गई पानी के अंदर, अब नीचे उसका पेस्ट की शक्ल में हमें प्रेसिपिटेट मिलेगा। वो जो इनसॉल्युबल सब्सटेंस होता है नीचे जो जम जाता है उसी को हम प्रेसिपिटेट बोलते हैं। अब प्रेसिपिटेट की इतनी इंपॉर्टेंस क्यों बोल रहे हैं वो लोग? प्रेसिपिटेट की इतनी इंपॉर्टेंस इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि प्रेसिपिटेट को रिएक्शन करवाने के लिए हम यूज करते हैं। इलेवेंथ क्लास में जब हम लोग आएँगे तो हमसे कहा जाएगा कि ये दो चीजें हैं, इसका प्रेसिपिटेट फॉर्म करके दिखाइए, तो हमें उनको मिलाना है, उसमें प्रेसिपिटेट जो चीज डिसॉल्व नहीं हो पाएगी उसको अलग करना होता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, इस वजह से ऐसा होता है, ठीक है। चलो, which of the following is most reactive metal? ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखना, AMU में काफी बार आया है, बहुत बार आया है, इस साल भी आया है, पिछले साल दो सवाल आए हैं, उससे पहले पाँच साल से हर साल आ रहा है इस टाइप का क्वेश्चन, जिसमें हमें बताना होता है कि कौन सा हमारे पास मेटल सबसे ज्यादा रिएक्टिव है। तो ऑप्शन आ जाते हैं हमारे पास, क्या हो जाएगा? बहुत अच्छे बेटा हेरा, शाबाश। देखो जरा समझो, जिसको याद नहीं है आई है उसको समझो कैसे करना है। ये ट्रिक से हर साल दो से तीन क्वेश्चन बन जा रहे हैं, दो से तीन क्वेश्चन सिर्फ एक ही ट्रिक से, एक ही ट्रिक से। पी एस सी मा जिन, पीएससी माजिन तेल लाया है कार में। पीएससी माजिन तेल लाया है कार में। उसके बाद सिल्वर है, गोल्ड है और प्लेटिनम है। याद रखना इसमें लीस्ट रिएक्टिव है। लीस्ट रिएक्टिव कौन? प्लेटिनम। ये किसी भी एलिमेंट से रिएक्ट नहीं करता, किसी भी एसिड से रिएक्ट नहीं करता, इसी वजह से बहुत महँगा होता है, गोल्ड से भी महँगा। ठीक है, व्हाइट गोल्ड बोलते हैं प्लेटिनम को। समझ में आई बात? अच्छा, अब सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन है? पोटेशियम। याद रखना यहाँ मैंने ट्रिक जो बनाई है वो उसके सिंबल से नहीं बनाई। पोटेशियम का के होता है मुझे भी पता है, लेकिन मैंने पी पोटेशियम, इसी तरह से sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, nickel, tin, lead, hydrogen. बस यही बात याद रखना, कार्बन नहीं है, ये कॉपर है। कौन बताएगा कार्बन क्यों नहीं है? कार्बन मेटल नहीं होता, नॉन मेटल है। ये पूरी सीरीज मेटल की है। समझ में आई बात? अब लेकिन यहाँ हाइड्रोजन नॉन मेटल होता है, लेकिन हाइड्रोजन को हम मेटल की तरह भी कंसिडर करते हैं रिएक्टिविटी सीरीज में, इस वजह से ऐसा किया है। अब एक सवाल है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैंने कुछ एलिमेंट्स को ऊपर लिखा है, कुछ को नीचे लिखा है। जल्दी से लिखने की कोशिश करो, ऐसा नहीं किया है ताकि घिसपिस ना हो जाए यार, अगर ऊपर ही लिख देता तो तुम लोग हर चीज में chemistry लगा देते हो, ऊपर वाले ज्यादा रिएक्टिव है। चलो लिखो जल्दी, बहुत ही शाबाश। ये बेटा ट्रिक से बहुत क्वेश्चन आते हैं, कल जो हम लोग चीजें पढ़ेंगे वो इस ट्रिक के ऊपर बेस्ड होंगी, ठीक है? तो याद रख लेना और कल इनको याद करके आना। दोनों ही कर लीजिए बेटा तो ज्यादा अच्छा है, एनसीईआरटी पढ़ के। एल्यूमिनियम नहीं है ज्यादा, बेवकूफ सी होगा ना। देखो पीएससी माजिन, माजिन तेल लाया है कार में, पीएससी माजिन तेल लाया है कार में। ऐसे बहुत सारी ट्रिक हैं, मगर मुझे सबसे इजी यही लगती है, मेरी खुद की बनाई हुई है ये ट्रिक। बहुत सारे बच्चे ऐसे याद करते हैं, पा सा गा नमा ऐसे। अबे यार जब इतना याद कर सकते हो तो वैसे ही याद कर लो ना फिर, मतलब इतनी मुश्किल ट्रिक याद करते हैं वो। ये तो बहुत सिंपल है ना, पीएससी माजिन लाइन, लाइन से एलिमेंट है।
शाबाश, वाह बहुत कर रहा हो रहा है, मगर लड़की को मत लेकर आ बीच में बेटा, पढ़ाई कर। सर आप नोट्स कम लिखवाते हैं लेकिन पढ़ा ज्यादा देते हैं, आपको मुझे मेरी ये चीज अच्छी लगती है। शाबाश, मुझे खुद ये वाली चीज मुझे अपनी बहुत पसंद है। चलो हो गया ना, बाद में लिख लेना, नोट्स अपलोड करने दो यार।